नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपना channel YouTube channel world engineers पर। आज हम लेकर आए हैं एक ऐसा इंडस्ट्रियल पार्ट जिसको वाल्व पंप कहा जाता है। हमने ये पार्ट इंटरनेट से डाउनलोड किया है, जो कि हम अपनी खुद की इमेजिनरी पावर से बनाएंगे, जिसको हम खुद डायमेंशंस लेंगे और इसको कंप्लीट करेंगे। तो चलो आज स्टार्ट करते हैं पार्ट को design करना SolidWorks पे। फर्स्ट ओपन करें आप SolidWorks को, फिर न्यू पे जाके पार्ट पे ओके करना है। फिर उसके बाद स्क्रीन शो होगी आपको, उस, उस पर आपको एक प्लेन लेना है जिस पर आपको पूरा sketch क्रिएट करना है। पहले फ्रंट प्लेन लीजिए, फ्रंट प्लेन पर जाके आपको सर्कल कमांड लेनी है। सर्कल, दो सर्कल ले लिए हमने। पहले सर्कल की डिमेंशन जो है स्मार्ट डिमेंशन के थ्रू हमने 100 एम एम ले लिया है, जिसका डाया 100 है, और दूसरे सर्कल की डिमेंशन हमारे 70 है। उसके बाद हमें फीचर्स कमांड पर जाना है और एक्सट्रूड कमांड लेनी है, इसको एक्सट्रूड कर देना है, जो कि एक्सट्रूड हमारा होगा 30। आप उसके बाद आपको क्या करना है, एक्सट्रूड कमांड होने के बाद फेस जो लेना है, जो सर्कल है उसके sketch के ऊपर क्रिएट करना है। फिर हमें एक और सर्कल लेना है, जिस सर्कल की कमांड हमारी 95 होगी, यानी कि 95 होगी। फिर एक और इस लेने के बाद, इसको लेने के बाद हमें एक और सर्कल लेना है, जिस सर्कल की कमांड हमारी 85 होगी। चलिए एक सर्कल और क्रिएट कर लिया हमने, अभी दूसरा सर्कल क्रिएट कर रहे हैं। उस सर्कल की कमांड है 85, डाया उसका क्या हो गया 85। 85 होने के बाद फिर हमें फीचर कमांड में जाना है और इसको एक्सट्रूड कर लेना है जितनी हमें ज़रूरत है। एक्सट्रूड हमें इसको 80 करना है। 80 एक्सट्रूड करने के बाद आपको एक प्लेन कमांड लेनी है। प्लेन हमें 50 लेना है। 50 डिमेंशंस उसकी लेके हमें ओके करना है। ओके करने के बाद इस प्लेन पर हमने sketch कमांड लेके इस पर एक सर्कल कमांड ड्रॉ करना है, सर्कल ड्रॉ करना है। इस सर्कल की डिमेंशन हमारी 60 होगी। 60 कमांड लेने के बाद हमने इसको इसके अंदर एक और सर्कल लेना है, जो कि हम ऑफसेट भी ले सकते हैं। ऑफसेट हमें 10 लेना है, रिवर्स, रिवर्स की रिवर्स में लेना है। 10 सर्कल लेके इसको ओके करना है और फिर हमें फीचर कमांड में जाना है। आप चेक भी कर सकते हैं, हमारा 40 चाहिए था और 40 ही आया है। फिर हमने इसको एक्सट्रूड करना है अंदर की तरफ, फ्लिप कर लेना है इसको अंदर की तरफ, इसको एक्सट्रूड लेना है हमने 20।
ट्वेंटी एक्सट्रूड करने के बाद फिर हमने इस पर हाइड कर देना है sketch जो हमने लिया हुआ था प्लेन। फिर अंदर की तरफ sketch लेना और उसको कन्वर्ट एंटिटी कर लेना है। कन्वर्ट एंटिटी का मतलब होता है जो सर्कल ऑलरेडी ड्रा है उसी को दोबारा से लेना है। सर्कल एंटिटी करके उसको हमने फिर एक्सट्रूड किया। एक्सट्रूड करना है हमने थर्टी। थर्टी एक्सट्रूड करने के बाद देखना है कि हमें कितना चाहिए था, लेकिन हमें ट्वेंटी चाहिए था तो हमने ट्वेंटी एक्सट्रूड इसको कर लिया है। ट्वेंटी एक्सट्रूड करने के बाद फिर हमने एक sketch कमांड लेनी है। sketch हमने इसके सर्कल के अंदर लेना है। sketch ले लिया और इसको कन्वर्ट एंटिटी भी कर दिया। सर्कल ऑलरेडी बन के आ चुका है। फिर इस पर sketch लेना है और फिर हमें फिर से कन्वर्ट एंटिटी लेना है जो सर्कल का बड़ा डाया है, जो 95 था हमारा। आप 95 सर्कल भी लगा सकते हैं। फिर हमें प्लेन लेना है जो कि टॉप प्लेन होगा। टॉप प्लेन पर हमने sketch देखा हमारा सही से नहीं आ रहा था, तो हमने फिर से दोबारा sketch लिया है राइट प्लेन पर। राइट प्लेन पर sketch लेने के बाद हमें नॉर्मल कमांड नॉर्मल कर लीजिए। नॉर्मल करने के बाद एक आर्क कमांड लेनी है। आर्क हमें एक सर्कल के ऊपर वाले पॉइंट पर और एक नीचे वाले पॉइंट पर सिलेक्ट करना है। ये तो कभी-कभी हमें पॉइंट शो हो जाते हैं, अगर कभी ना शो हो तो आप पूछ सकते हैं कि क्या होता है। उस पर एक लग कमांड यूज होती है। तो इस रेडियस हमने ले लिया सेवेंटी। सेवेंटी रेडियस लेने के बाद हमने लॉफ्ट कमांड यूज करनी है। फीचर में जाके लॉफ्ट बॉस यूज करना है, ना कि लॉफ्ट कट। लॉफ्ट बॉस ले लिया और फिर हमने पहले प्रोफाइल सेलेक्ट करी, फिर हमने उसका पाथ सेलेक्ट कर लिया है। पाथ सेलेक्ट करने के बाद इसको ओके कर देना है। ओके आप चेक कर सकते हैं कि एक ये गोलाई की थोड़ी सी शेप ले ली है इसने। फिर उसके बाद हमने अंदर sketch लिया, अंदर sketch ले हमने सर्कल लगाना है। सर्कल जितना चाहिए वो उतना लगा लीजिए। पहले सर्कल लगा लिया, फिर हमने स्मार्ट डिमेंशन के साथ उसकी स्मार्ट डिमेंशन के साथ डिमेंशन ली है। डिमेंशन हमें चाहिए थी थर्टी। थर्टी डिमेंशन लेने के बाद हमने एक्सट्रूड कट लेना है। फीचर्स में जाके एक्सट्रूड कट कमांड सेलेक्ट करनी है और इसको थ्रू ऑफ कर देना है बाहर की तरफ। जितना खींच सकते हो उसको खींच लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। हमने इसको एक्सट्रूड कट कर लिया है। फिर उसके बाद हमने कमांड लेनी है जो हम फ्रंट पे sketch पे sketch ले लिया हमने। फिर उसके बाद एक डॉटेड लाइन लगानी है जिसको सेंटर लाइन बोला जाता है SolidWorks में। सेंटर लाइन लेने के बाद हमने उसको सेंटर पे लाइन लगा ली एक साइड पे। फिर हमने एक सर्कल लगाना है। सर्कल की स्मार्ट डिमेंशन से हमने डिमेंशन ले ली है ट्वेंटी। ट्वेंटी डिमेंशन लेने के बाद इसको ओके कर लेना है। ओके करने के बाद हमने फिर एक लाइन कमांड यूज करनी है।
लाइन कमांड से हमने थ्रू एक एंगल पे लाइन लगा ली है इस तरीके से। इसको बाद में हम सही करेंगे। फिर एक कन्वर्टेड एंट्री कर लिया हमने। कन्वर्टेड एंट्री के साथ क्या हो गया, उसके बाहर वाला सर्कल बन के खुद आ गया है। फिर हमने पॉइंट टू पॉइंट सेलेक्ट करके एक डिमेंशन ले लिया जो कि है हमारी ट्वेंटी। ट्वेंटी लेने के बाद हमने एक डिमेंशन रह गई है जो कि हमारी हॉरिजॉन्टल है। हॉरिजॉन्टल डिमेंशन लेनी है। पहले हमने इसको टेजेंट कर लिया है लाइन और सर्कल को। उसके बाद हमने स्मार्ट डिमेंशन में गए। स्मार्ट डिमेंशन में जाके हमने पहले इसको हिला के चेक कर लिया कि ये लेफ्ट राइट हिल रहा है, यानी कि हमें हॉरिजॉन्टल एक डिमेंशन लेनी पड़ेगी, जो कि हम क्या करेंगे, स्मार्ट डिमेंशन में जाएंगे। स्मार्ट डिमेंशन में जाके हमने एक पॉइंट टू पॉइंट सेलेक्ट करा और इसकी डिमेंशन ले ली सेवेंटी। सेवेंटी लेने के बाद आपने देखा होगा ये ब्लैक हो गया, इसका मतलब ये कि फुली डिफाइंड है, जो कि आप नीचे भी चेक कर सकते हो, फुली डिफाइंड लिख कर आ रहा है, जहां पर एम एम सारे लिख कर आते हैं। फिर उसके बाद क्या करना है, मिरर कमांड यूज करनी है। मिरर कमांड में पहले जिसको मिरर करना है वो सिलेक्ट किया, फिर उसके किसके थ्रू करना है वो सिलेक्ट कर लिया हमने। फिर बाहर की सारी जितना भी सर्कल था एक्स्ट्रा हमने वो ट्रिम कर देना है। ट्रिम करने के बाद हमने एक्सट्रूड करना है। एक्सट्रूड कितना करना है, पहले सबसे पहले हमने ऑफसेट ले लेना है। ऑफसेट क्योंकि हमें ये थोड़ा सा अंदर चाहिए सर्कल। ऑफसेट हमने पंद्रह ले लिया है, फिफ्टीन ले लिया है। फिफ्टीन लेने के बाद हमने नीचे से मिड प्लेन सेलेक्ट कर लेना है, जो डायरेक्शंस होती हैं इसकी। फिर हमने इस पर टेन ले लेना है। टेन का सर, टेन का इसकी डिमेंशंस लेने के बाद इसको ओके कर देना है। ओके होते ही आप चेक कर सकते हैं ये बनके सामने से आ चुका है। फिर हमने मिरर कमांड यूज करनी है क्योंकि ये दूसरी साइड भी चाहिए, तो हमने चेक करना है इसका मिरर कमांड किस साइड ले सकते हैं। सबसे पहले राइट प्लेन सेलेक्ट किया, फिर हमने दोनों पार्ट सेलेक्ट करके उस तरफ चला गया। फिर उसके बाद हमने चेक करना है कि और नेक्स्ट पार्ट क्या बना सकते हैं, इसमें नेक्स्ट क्या बना सकते हैं। फिर हमने प्लेन सेलेक्ट किया, प्लेन के बाद हमने फिर फ्लिप ऑफसेट सेलेक्ट किया, कितना लेना है हमें, एट्टी लेना है, तो एट्टी हमने सेलेक्ट कर लिया है। तो एट्टी लेने के बाद उस पर sketch कमांड ले लेनी है। sketch कमांड लेने के बाद एक डॉटेड लाइन लगानी है। डॉटेड लाइन हमें सेंटर टू सेंटर लगानी है। उसके बाद हमें एक बीच में एक सर्कल लगाना है। सर्कल हमारा 80 का ही होगा जितना हमारा बीच में हमने एक्सट्रूड ले रखा था। स्मार्ट डिमेंशन से हमने 80 सेलेक्ट कर लिया। 80 सेलेक्ट करने के बाद हमने चेक करा कि वो अभी भी ब्लू है, यानी कि वो डिफाइन नहीं है। तो हमने क्या करना है, उसके बाद फिर उसके बाद क्या करना है हमने, हमें एक स्मार्ट डायमेंशन लेनी है। स्मार्ट डायमेंशन पहले थोड़ा सा आप अपने हाथ से एडजस्ट कर लीजिए इसको, पॉइंट को खींचकर। स्मार्ट डायमेंशन लिया, पॉइंट टू लाइन तक हमने एक डायमेंशन ली है जो कि है हमारी फोर्टी। फोर्टी लेने के बाद आप चेक कर सकते हो कि ये फुली डिफाइन हो चुका है। फुली डिफाइन होने के बाद आप इसको एक्सट्रूड कर सकते हैं। एक्सट्रूड करना है आपको ये टेन। आप चेक कर सकते हैं ये बन चुका है उस प्लेन पर। एक्सट्रूड कर लिया हमने टेन। ये हमने बाहर की तरफ करना है टेन। टेन लेने के बाद हमने इसके ऊपर ही sketch फिर से दोबारा लेना है। सबसे पहले इसको अनहाइड कर लो, जो sketch शो हो रहा है। हमने क्या किया, उस पर sketch ले लिया। sketch लेने से पहले हमें एक फ्रंट, फ्रंट पर लेना है प्लेन, उसके ऊपर sketch बनाना है जो कि एक छोटा सा आपको रेडियस क्रिएट करना है। रेडियस क्रिएट करने के पहले आपको एक, एक एक्सट्रूड कमांड ली, एक्सट्रूड से हमने एक बॉक्स बनाया, फिर एक रेडियस कमांड यूज करी। इसका अपने आर्क, आर्क से यूज कर सकते हैं हम। हमने आर्क से एक छोटी सी आर्क बनाया। आर्क हमने फाइव की लेनी है, फाइव रेडियस होगा आर्क का, और जो बीच का लाइंस है उसका हमने थर्टी ले रखा है, थर्टीन, थर्टी लेना है। तीस लेने के बाद इसको ओके कर देना है। साठ इसका पूरा है लेकिन हमें हाफ लेना है तो इसका हमें तीस लेना है। तीस और रेडियस हमारा कितना हो जाएगा, फाइव। फाइव रेडियस लेने के बाद टेन रेडियस थोड़ा देखिए आप बड़ा हो गया है, तो इस वजह से टेन रेडियस बड़ा हो गया तो हमें इसका रेडियस चेंज करना है। रेडियस हमारा आएगा फाइव। फाइव लेने के बाद फाइव रेडियस लेने के बाद हमें फीचर्स में जाना है। फीचर कमांड में जाके हमने रिवॉल्व कमांड यूज करनी है। रिवॉल्व बेस, रिवॉल्व बेस का एक्सिस जो हमने ले लिया वो सेंटर ले लिया। देखिए आप शो हो रहा है आपको, बन गया है एक रेडियस। रेडियस लेने के बाद इसी के ऊपर हमने sketch लेना है। sketch को इसको फिर कन्वर्ट एंटिटी कर लिया, सर्कल ऑलरेडी बन के आ गया है। फिर इसको एक्सट्रूड कर लेना है। एक्सट्रूड हमने जो है अप टू नेक्स्ट करना है, जो कि जितनी बॉडी आगे होगी जैसी भी होगी उस हिसाब से वो शेप ले लेता है। फिर इसको ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद आप देखोगे कि हमारा जो है वाल पंप है वो ऑलरेडी बन चुका है, बस हमें थोड़ा सा और काम करना है। फिर हमने फ्रंट पे प्लेन लिया, प्लेन नया प्लेन क्रिएट करना है हमें इस फेस पर। इस फेस पर हमने प्लेन क्रिएट करना है जो कि होगा एटी, एटी प्लस थर्टी होगा जो कि वन टेन होगा। हमें वन टेन प्लेन लेके इस पर sketch command sketch create करना है। sketch हमने इस पर क्लिक किया, फिर sketch command ली, नॉर्मल टू किया इसको। नॉर्मल टू करने के बाद हमने फिर से कन्वर्ट एंटिटी लेना है, इसको कन्वर्ट एंटिटी कर लिया है। आप चेक कर सकते हो ये ऊपर बन के आ गया जो हमें चाहिए था। फिर हमने एक सर्कल ले लिया क्योंकि ये सर्कल रेडियस हमें इतना ही चाहिए था। फिर हमने एक्सटेंड कर लेना है इसको क्योंकि ये बॉडी उसके साथ टच नहीं है तो इसको एक्सट्रूड नहीं हो पाएगा सही से। तो इसको लेने के बाद जो अंदर वाली लाइन है इसको हमने कंस्ट्रक्शन लाइन ले लेनी है, जिसको हम डॉटेड लाइन भी बोल देते हैं। फिर इसका एक्सट्रूड कमांड यूज करनी है। एक्सट्रूड कमांड यूज होने के बाद इसको हमने ऑफसेट लेना है। पहले ऑफसेट हमें पाँच का चाहिए क्योंकि ये अंदर की तरफ बनेगा थोड़ा सा। पाँच लेने के बाद इसको दस ही एक्सट्रूड करना है। टेन एक्सट्रूड ले करके हमने इसको दूसरी साइड भी लेके जाना है। तो दूसरी साइड लेने जाने के लिए हमने प्लेन कमांड यूज करनी है, मिरर यूज करना है। मिरर के मिरर में क्या करना है, सबसे पहले प्लेन यूज करना है जिसके ऑपोजिट हमने लेना है। हमने पहले राइट प्लेन लिया, फिर फीचर्स में जाके जो एक्सट्रूड किया है उसको सिलेक्ट कर लेना है, फिर इसको ओके कर देना है। आप चेक कर सकते हो कि ये दूसरी साइड भी बन चुका है और ये हमारा पार्ट पूरा रेडी हो चुका है जो कि वॉल पंप है। और इसके बाद हमने एक फिलेट कमांड यूज कर लेनी है। फिलेट मोस्टली लेना चाहते हो तो ले सकते हो, वैसे हमारा ये पार्ट क्लियर हो चुका है। हमने क्या किया है, इस पर फिलेट यूज कर ली है फाइव की, और फिर हमने एक फिलेट फिर यूज करी जो कि हमारे पूरे फेस पर आ जाएगी, जितने भी इसके फेस कॉर्नर हैं कॉर्नर हैं इसके कॉर्नर पे हमने क्या किया, हमने मिरर कमांड यूज कर ली है। मिरर कमांड आप चेक कर लेना, आप कितनी लेना चाह रहे हो, छोटी से छोटी होनी चाहिए। फिर हमने दो two M M command use कर ली है। टू एम एम के बाद हमने देखा कि बड़ी हो रही है, तो इस वजह से हमने फिर से इसको एक एम एम सेलेक्ट कर लिया है। तो हम इस कॉर्नर पे नहीं लगाना चाह रहे हैं तो इस कॉर्नर को हमने हटा दिया है। तो बाकी के जितने भी कॉर्नर्स हैं सब पे फिलेट कमांड यूज हो जाएगी। फिर हमने इसको सिलेक्ट करने के बाद ओके करना है। आप चेक कर सकते हो कि हमारी फिलेट कमांड यूज हो चुकी है सभी फेसेस पे। इसको यूज करने के बाद आपका पार्ट पूरा क्लियर हो चुका है। उसके बाद आप मटेरियल कमांड यूज करना चाह रहे हो तो वो भी कर सकते हो, इसको मटेरियल दे सकते हो। मटेरियल कमांड सेलेक्ट करनी है, एडिट मटेरियल में जाना है। फिर उसके बाद आपको जो भी मटेरियल लेना चाहते हो, हमने आयरन का लिया है, ग्रे कास्ट आयरन जिसको एस एन भी बोलते हैं, इसको ओके कर लेना है। आप चेक कर सकते हो ये हमारा मटेरियल यूज हो चुका है इस पर। और फिर हमने इसको थोड़ा सा कलरिंग के लिए कलरिंग के लिए कलर चूज करना चाहा है, जिसमें आप भी चूज कर सकते हो, कोई भी कलर ले सकते हो, ब्लैक वाइट ग्रे जो भी आपका मन चाहे। फिर जी आपका पार्ट क्लियर हो चुका है जो हम फ्री हैंड आपको बना के दिखा चुके हैं।
ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहिए, नए पार्ट्स हम design करके आपको दिखाते रहेंगे, जिसमें आपको अलग अलग इंडस्ट्रीज़ के पार्ट हम अपने ही इमेजिनरी पावर से, जैसे कि कोई भी डिमेंशंस लेके यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके मन में भी कोई ऐसा पार्ट है जिसको आप design करना चाह रहे हो, आपका मन है कि ऐसा ही हम भी design करें, तो आप हमारे साथ हमारे Instagram पर या मेल आईडी से हमें कांटेक्ट कर सकते हो और हम वो पार्ट आपको सिखाएंगे भी, youtube पर भी अपलोड करेंगे और आपको अगर आप लाइव डेमो लेना चाहते हो उस पार्ट्स की तो हम वो भी आपको प्रोवाइड कर सकते हैं, करेंगे। तो बने रहिए हमारे चैनल पर और like एंड सब्सक्राइब जरूर करें और शेयर भी अपने दोस्तों से करें जो नई चीज़ें सीखते रहें, नई डिज़ाइनिंग के बारे में सीखते रहें और पार्ट्स को खुद ही इमेजिन करें फिर बनाएं। इससे आपका पार्ट्स की बनाने की जो क्षमता है दिमाग में है वो जल्दी से जल्दी आगे बढ़ेगी। आप किसी भी इंडस्ट्रियल पार्ट को फिर इजीली बना सकते हैं। तो इसलिए आप जितना हो सके अपने पार्ट्स को इमेजिन करके खुद बनाएं। तो बने रहिए हमारे चैनल पर world engineers पर।